जय हिंद। आज के हम इस वीडियो में देखेंगे Gk के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो mp forest guard exam होने वाली है उसके लिए इम्पोर्टेंट Gk के क्वेश्चन। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा लीजिए, जिससे कोई भी नई वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके और कोई भी वीडियो मिस ना हो। चलिए दोस्तों, ज़्यादा देर न करते वीडियो स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय किस शहर में स्थित है? मध्य प्रदेश का उच्च न्यायालय किस शहर में स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा जबलपुर शहर में स्थित है। Option number A is correct answer. Next question, किस पेड़ को मध्य प्रदेश की राज्य वृक्ष घोषित किया गया है? किसके पेड़ को किया गया है? तो बरगद के पेड़ को। Option number B is correct answer. बरगद के पेड़ को मध्य प्रदेश का राज्य वृक्ष घोषित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश के किस शहर को मंदिरों का शहर कहा जाता है? तो मध्य प्रदेश के किस शहर को मंदिरों का शहर किया जाता है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी उज्जैन जो है, उज्जैन को जो है मंदिरों का शहर कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश के किस शहर को झीलों का शहर कहा जाता है? तो ये जो भोपाल शहर है इसे झीलों का शहर कहा जाता है। Option number C is correct answer. Bhopal जो है इसे झीलों का शहर कहा जाता है। दोस्तों आज के हम वीडियो में जितने भी क्वेश्चन करेंगे सभी इंपॉर्टेंट है, इसके लिए वीडियो लास्ट तक जरूर देखें। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश के सबसे लंबे समय तक सेवा करने वाले मुख्यमंत्री कौन है? मध्य प्रदेश के सबसे लंबे समय तक सेवा करने वाले मुख्यमंत्री कौन है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number A Shivraj Singh Chauhan जो है सबसे लंबे समय तक मुख्यमंत्री रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, सहस्त्रधारा जलप्रपात मध्य प्रदेश के किस नदी पर स्थित है? सहस्त्रधारा जलप्रपात मध्य प्रदेश के किस नदी पर स्थित है? तो ये मध्य प्रदेश की नर्मदा नदी पर स्थित है। Option number D is correct answer. Next question, Madhya Pradesh का राज्य नृत्य क्या है? तो मध्य प्रदेश का राज्य नृत्य है माच। Option number C is correct answer. Madhya Pradesh का राज्य नृत्य क्या है? माच है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश का गठन कब हुआ था? मध्य प्रदेश का गठन सन उन्नीस सौ छप्पन में हुआ था। Option number D is correct answer. Madhya Pradesh का गठन कब हुआ था? सन उन्नीस सौ छप्पन में मध्य प्रदेश का गठन हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस शहर को मध्य प्रदेश का दिल कहा जाता है? तो जो दमोह शहर है उसे मध्य प्रदेश का दिल कहा जाता है। किसे? दमोह को। Option number D is correct answer. Next question, Madhya Pradesh के किस स्थान को नृत्य उत्सव के नाम से जाना जाता है? मध्य प्रदेश के किस स्थान को नृत्य उत्सव के नाम से जाना जाता है? Option number B is correct answer. Khajuraho जो है, खजुराहो को मध्य प्रदेश के नृत्य उत्सव के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस पक्षी को मध्य प्रदेश का राज्य पक्षी घोषित किया गया है? किसे किया गया है मध्य प्रदेश का राज्य पक्षी घोषित? तो Indian paradise fly catcher. Option number C is correct answer. Indian paradise fly catcher जो है इसे मध्य प्रदेश का राष्ट्रीय सॉरी दोस्तों राज्य पक्षी घोषित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा फूल हमें मध्य प्रदेश का राज्य फूल है? कौन सा फूल हमें मध्य प्रदेश का राजकीय राज्य फूल कौन सा है? तो यह सफ़ेद लिली, जो option number D is correct answer, सफ़ेद लिली जो है मध्य प्रदेश का राज्य फूल है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हिंगलगढ़ किला मध्य प्रदेश के किस जिले में है? तो हिंगलगढ़ जिला मध्य प्रदेश के किस जिले में है? यह मंदसौर जिले में है। हिंगलगढ़ कहाँ है? मंदसौर जिले में है। Option number A is correct answer. Next question, Madhya Pradesh की कौन सी नदी सबसे कम प्रदूषण प्रदूषित है? तो मध्य प्रदेश की कौन सी नदी सबसे कम प्रदूषित है? तो ये चंबल नदी जो है सबसे कम प्रदूषित है मध्य प्रदेश की चंबल नदी। Option number C is correct answer. Next question, Madhya Pradesh विधानसभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो मध्य प्रदेश विधानसभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? Kunji Lal Dubey. Option number बीस करेक्ट आंसर हो जाएगा, कुंजी लाल दुबे थे मध्य प्रदेश विधानसभा के प्रथम अध्यक्ष। Next question, Dada Dhunwale thermal power plant Madhya Pradesh के किस जिले में स्थित है? Dada Dhunwale thermal power plant Madhya Pradesh के खंडवा जिले में स्थित है। ऑप्शन नंबर बीस करेक्ट आंसर, खंडवा जिले में स्थित है। कहाँ स्थित है? खंडवा जिले में। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश की कौन सी नदी सबसे कम प्रदूषित है? तो यह नदी है चंबल नदी। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश किसका सबसे बड़ा संसाधन है? मध्य प्रदेश जो है डायमंड और कॉपर का सबसे बड़ा संसाधन है। काय का? डायमंड और कॉपर का। नेक्स्ट क्वेश्चन, नया राज्य बनने के लिए छत्तीसगढ़ को मध्य प्रदेश से कब अलग किया गया था? तो ये एक नवंबर सन 2000 को किया गया था। Option number D is correct answer. कब किया गया था? एक नवंबर सन 2000 को, मतलब छत्तीसगढ़ जब मध्य प्रदेश से अलग हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, ग्वालियर का किला किसके द्वारा बनवाया गया था? यह सूरज जैन के द्वारा बनाया गया था। ग्वालियर का किला किसके द्वारा बनाया गया था? Suraj Jain. Option number बीस करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश का उपनाम क्या है? मध्य प्रदेश का उपनाम हार्ट ऑफ इंडिया या भारत का दिल, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा जो भारत का दिल। ऑप्शन नंबर बीस करेक्ट आंसर। इसे अंग्रेजी में हार्ट ऑफ दिल कहा जाता है। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, हम दोस्तों के साथ शेयर करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबा लीजिए, जिससे कोई भी मैं नई वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँच सके और कोई भी वीडियो मिस ना हो। मिलते हैं एक ऐसी नई अमेजिंग वीडियो के साथ, जब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।